लिएर स्टुडेंट्स, स्टेट्स और मैटर में गैसिय स्टेट को आगे कंटिन्यू करते हुए आज हम स्टडी करेंगे गैस लाज तो कौन-कौन से गैस लाज है पहले आप ये दिखने जी जैसे फर्स्ट नमबर पर हमें करना है बाइस ला और सेकिंड है चार्स ला और थ स्टुडी करेंगे और फॉर्थ नमबर पर रहेगा है गैड्रोला ये फर्स चेप्टर में भी आपने इसको रीट किया था और फिफ्ट जो सबसे इंपोर्टन्ट है वो क्या है ता गैस एक्वेशन तो अभी हमें ये बाइस ला स्टुडी करना है और उसके बाद नेक्स लक्चर में चार्ट स्टुडी करेंगे और सबसे इंपोर्टन्ट ये है गैस एक्वेशन और ये दो भी आपको समय नहीं हैं क्योंकि इनके बिना फिर आपको ये वरा टॉपिक समय नहीं आएगा तो अभी आज हम स्टुडी करने वाले हैं बॉयल्जला सबसे पहले समझत हैं बॉयल्जला तो इसको अगर हम कोई गैस लेते हैं किसी वेसल में और उसके उपर प्रेशर अप्लाई करते हैं ऐसे किसी सिलिंडर में गैस लिया और उपर से प्रेशर अप्लाई किया तो आप देखेंगे जब प्रेशर इंक्रीज करेंगे तो इस गैस का वाल्यम जो ह वो decrease होता जाएगा अगर temperature change ना करें तो it means कि temperature को अगर हम constant रखते हैं means fix रखते हैं बीच बीच में change नहीं करेंगे क्योंकि temperature change करने से volume जो है वो gas का change हो जाता है जिसको हम आगे study करेंगे तो pressure जो है increase करने से volume जो है वो decrease होगा it means कि वो इसके inversely proportional होगा तो यही boils ला की definition है जो आपको note करनी है at constant temperature ये याद रखना है कि जब भी आप boils ला को define करें तो constant temperature तो लिखना ही है सबसे पहले तो at constant temperature the volume of a given mass of a gas is inversely proportional to its pressure इसका मतलब ये है कि volume जो है किसी गैस का अगर temperature constant है तो वो pressure के क्या है inversely proportional है तो यहाँ पे हमने इसको ऐसे लिख दिया है और proportionality को हटाने के लिए आपको ए constant लगा सकते हैं जैसे k लगा सकते हैं तो volume आगे k आगया और inversely proportional to pressure तो यहाँ से अब क्या करेंगे pv is equal to k आजाएगा k means की क्या हो गया constant हो गया तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि इसकी जो दूसरी definition है वो यही रहेगी कि product of pressure and volume is a constant तो अगर आप pressure जो है किसी case में p1 लेते हैं उस case में suppose volume v1 है तो वो value जो है वो कोई constant होगी means की fix होगी अगर आप pressure change करके p2 ले लेते हैं और volume भी change हो जाता है क्योंकि जब pressure change करेंगे increase करेंगे तो volume decrease हो जाएगा तो वो भी constant हो जाएगा तो यहाँ पर आपको यह समयना है कि यह constant और यह constant same ही होगा value जो है वो fix रहती है तो इसका मतलब यह हुआ कि p1 v1 is equal to p2 v2 तो यह boys law का एक mathematical formula आ गया है जो आपको आगे numericals में use करना है और यहां को यह जरूर mention करना है कि at constant temperature कि इस में temperature जो है वो क्या है constant है तो यह जो formula यहाँ पर लिखा है pv is equal to constant इसके according जो है इसको आप दोबारा define कर लिजी यह इसकी definition है यह देखिए at constant temperature जो आपको लिखना ही है the product of pressure and volume of a given mass of a gas is constant तो given mass of a gas क्यों लिखते हैं हमेशा इसका मतलब यह होता है कि gas की quantity जो है वो fix है उसको आपने कम ज्यादा नहीं करना है तो जैसे जैसे आप pressure increase करते जाएंगे volume degrees होता जाएगा लेकिन दोनों की product जो है वो constant ही होगी इसको आप किसी experiment से आगे समझ सकते हैं आगे हम देखते है experimental verification of bias law ताकि आपको वो definition जो है ठीक से समझ में आ जाए तो experimental verification आप कह सकते हैं कि it can be verified by taking the following example तो इस तरह से एक example के तोर पर आप यह gas ले लिए suppose उसका volume जो है वो 2 लिटर है तो V1 हमने 2 लिटर यहां पर लिख दिया और इसके उपर pressure suppose 200 mm जो हम लगाते हैं यह आप कोई भी value suppose कर सकते हैं तो suppose इतना pressure लगाने पर volume जो है वो 2 लिटर रहता है और pressure का measurement होता है वो ऐसे एक U-shape tube लगा कर जिसको manometer बोलते हैं जिसके बारे pressure and volume तो वो कितनी है इस particular case में अगर pressure जो है suppose 200 है और उस pressure पर volume जो है वो 2 लिटर है तो दोनों की product जो है वो 400 आ जाती है तो second case लेते हैं suppose उसी जैस में mass उसका change नहीं करना है तो यह pressure हम double कर देते हैं तो double करना जो है वो 200 का double कितना होता है suppose 400 हम इसमें कर देते हैं pressure जो पहले क double है तो जो pressure double होगा तो volume जो है वो पहले का half हो जाएगा तो ऐसे case में volume जो होता है वो 1 लीटर हो जाता है तो अब दोबरा से pressure और volume की product करते हैं तो pressure जो है वो 400 volume जो है वो 1 लीटर तो product फिर भी उतनी ही आ जाती है तो इसका मतलब होता है कि product or pressure and volume is always a constant तो जैसे जैसे आप pressure change करते जाएंगे volume उसके coding ही change होता जाएगा और इतना होगा कि वो product जो है हमेशा पहले जितनी ही आए तो इस experiment से इस law की experimental verification हो जाती है experimental verification के बाद हमें study करना है boils law का graphical verification तो graphical verification हम कैसे कर सकते हैं तो यहां पर आपको note करना है this law can be verified graphically by plotting तो तीन तरह से आप कर सकते हैं मैं तीन तरह से समझांगा आपको जो भी उसमें से easy लगता है वो आपको learn कर लेना है तो first है pressure versus one by volume तो अगर pressure को one by v के साथ plot करें तो देखे क्या होता है आपने यह study किया है कि volume pressure के क्या है inversely proportion है volume pressure के inversely proportion है या pressure volume के inversely proportion है वो एक ही बात है तो p जो है v के तो inversely proportion है लेकिन one by v के तो directly है तो इसका मतलब p अगर increase होगा तो one by v v क्या होगा increase होगा क्योंकि हमने ग्राफ one by v के साथ plot किया है तो p v के साथ तो inversely होता है लेकि one by v के साथ तो directly हो जाता है अगर आप 1BV की value जो है वो find out कर लेते हैं तो जब P versus 1 by V जो है वो plot करते हैं ये x-axis है ये y-axis है तो line passing through origin जो है वो इस type से मिलती है तो ये आप जब mathematics में coordinate geometric study करेंगे तो graph की knowledge आपको हो जाएगी तो P versus 1 by V से a straight line passing through origin is obtained इसको origin बोलते हैं तो इस तरह से एक line मिलती है जो ये show करती है कि ये दोनों इस दूसरे के क्या है directly proportional तो first graph तो ये है जो आपको learn कर लेना है और second देखते हैं PV versus P आपको पता है कि इस में आपको ये बताया गया था कि PV जो रहता है वो क्या रहता है constant रहता है इसका मत्तब ये हुआ कि प्रेशर जितना मरजी करें PV तो fix रहेगा तो अगर हम PV को ऐसे P के इस plot करेंगे तो P जितना मरजी increase करें PV जो है वो same रहेगा तो same के लिए ये line जो है parallel to x-axis आजाती है ये आपको note करना है तो कि PV versus P जो plot करते हैं a straight line parallel to x-axis is obtained और ये आप यहां पर दिखा देंगे तो ये second जो है ग्राफ ये हो गया और third देखते हैं third में हमने plot किया है volume versus pressure अगर volume को pressure के versus plot करें तो आपको पता है कि जैसे pressure increase करेंगे volume जो है वो decrease होगा और इस तरह की curve आएगी जिसको hyperbola बोलते हैं इस तरह की curve को तो parabola बोलते हैं वो mathematics में आपने बढ़ रखा है तो ये curve जो है कहलाती है hyperbola तो ये आपको नोट कर लेना है कि volume versus pressure के case में a curve in the form of hyperbola is obtained तो इस तरह से ये तीसरे नमबर का graph है तो ये graphical verification के लिए आप कोई सबी graph जो आपको easy लगता है वो plot कर सकते हैं आगे आपको समझना है significance of boys law जो बहुत important है तो boys law क्या आपको बताता है कि boys law proves that gases are compressible इसका मतलब क्या होता है कि जब आप pressure लगाते हैं किसी gas के उपर तो gas compress हो जाती है compress होने का मतलब है कि उसका volume जो है वो decrease हो जाता है तो आपको ये पता ही है कि pressure जो है volume के क्या है universally proportional है तो जब इसको उपर pressure लगा जाएगा और volume कम हो जाएगा तो gas के molecules जो है वो close आजाते हैं close आने से gas ज़्यादा dense हो जाती है means कि उसकी density जो है वो क्या हो जाती है increase हो जाती है कि density increase होगी या decrease होगी density क्या होती है किसी gas की mass per unit volume तो जब आप pressure लगाएंगे तो volume क्या होगा डिक्रीज और volume decrease होने से density जो है वो increase होगी तो इसका मतलब ये हुआ कि pressure increase करने से density जो है वो increase होती है तो इसका मतलब ये हुआ कि pressure जो है वो density के क्या होता है directly proportional होता है जब भी किसी gas पे pressure लगा जाए तो वो density को increase कर देता है या यह यह कह सकते हैं density जो है वो pressure के directly proportional होती है तो इससे क्या conclusion निकलता है कि जब हम altitude पर जाते हैं जैसे suppose कही Mount Everest पर या किसी बहुत उंचाई पर hills पर जाते हैं तो altitudes पर high level पर क्या होता है atmospheric pressure जो है आपको note करना है कि वहाँ पर atmospheric pressure जो है वो low होता है तो atmospheric pressure low है तो pressure low होने से क्या होगा density भी low होगी तो वहाँ पे less air जो है available होती है सांस लेने के लिए क्योंकि air के density कम हो जाती है तो air के density कम होगी तो वहाँ पर oxygen की density भी naturally कम हो जाएगी तो oxygen breathing purpose के लिए जो है वो available नहीं हो पाएगी उतनी ज़्यादा जितनी जरूरत होती है तो आपको जो main point है वो ये note करना था कि mountainers have to carry oxygen slender with them तो mountainers को oxygen slender लेकर क्यों जाना पड़ता है अगर वो average पर या किसी और hill पर जा रहे हैं तो उसका main reason है because less oxygen is available for breathing क्योंकि oxygen की density कम हो जाती है क्योंकि atmospheric pressure low होने से pressure low होगा तो density जो है वो कम होगी air की density कम होगी तो naturally oxygen की density भी कम ही होगी तो इस तरह से significance of boil's lab में यह point जो है आपको ज़रूर नौट करना है आगे हम study करेंगे numericals on the basis of boil's lab तो first question देखते हैं सबसे पहले a vessel of 120 milliliter capacity contains a mass of gas at 25 degree Celsius and 700 milliliter pressure the gas was transferred to other vessel having volume 175 milliliter calculate the pressure of gas at 25 degree Celsius तो आप देख रहे हैं कि temperature दोनों cases में seem ही है तो temperature constant है तो temperature constant है तो इसमें हम boil's lab लगाएंगे तो यह आपको दिमाद में रखना है ताकि आपको पता चले कि formula जो है वो कौन सा लगने वाला है तो इसका vessel का starting में volume जो है 120 milliliter था और pressure जो है वो 700 milliliter initial condition में और volume जो था वो कितना था 120 milliliter तो volume milliliter में pressure जो है वो milliliter में यहाँ पर दिया हुआ है तो volume जो है वो milliliter के जाए लीटर में decimeter के उमें कोई और unit भी हो सकता है और इस तरह से pressure का जो है atmosphere का बार कोई भी unit हो सकता है वो ही unit आपने इधर ले लेने है तो अब second case में देखते है calculate the pressure of gas इसका मतलब जो है second case में pressure जो है वो आपको क्या करना है calculate करने ना है और gas को क्योंकि दूसरे vessel में transfer किया गया है जिसका volume था 175 it means कि second case में जो second condition रही होगी उसमे 175 milliliter जो है वो volume आएगा तो आपको यहां लिखना है according to boils law तो क्योंकि temperature constant है इसलिए आप boils law का formula लगा रहे हैं और formula है P1 V1 is equal to P2 V2 तो बहुत ही simple mathematical formula है आप इस बेस पे इसलिए यहां से P2 जो है calculate कर पाएंगे देखिए P1 कितना है 700 और volume जो है इतना है 120 V1 जो है और P2 आपको calculate करना है और V2 जो है 175 है तो यहां से बड़ा easily जो है आप P2 जो है वो calculate कर पाएंगे तो वो क्या हैगा 700 into 125 और divided by क्या होगा 175 तो इस तरह से आप इसको simply calculate कर लेना और calculate करके यह आ जाएगा 500 और unit जो है आपको बिल्कुल ठीक लिखने है क्योंकि यह मिलिमीटर में था तो दूसरा pressure भी किस में आएगा मिलिमीटर में तो इस तरह से यह formula लगा कर आप numerical को बहुत easily कर सकते हैं second question देखते हैं तो इसकी statement देखिए 500 ml of a gas has a pressure of 180 mm of mercury kg का मतला है mercury है मिलिमीटर में pressure जो mercury की help सही measurement उसकी की जाती है तो at 298 Kelvin है इतना pressure और आगे लिखा है find its volume at 750 mm mercury तो यह इसका मतलब मिलिमीटर का मतलब है कि यह आपको pressure दिया है और आपको volume जो है वो find out करना है तो इसको कैसे solve करेंगे तो देखें यह यहाँ पर क्या है volume है volume तो 500 ml है जो starting में दिया था और pressure जो है वो 180 है तो P1 जो है वो 180 mm यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि आपको पहले pressure लिखना है और बाद में volume लिखना है आपको जैसे अच्छा लगे वैसे कर सकते है और आगे लिखा है find its volume तो volume जो है आपको find out करना है और pressure जो है वो second case में वो कितना है 750 mm है तो आपने वही लिखना है according to बाद ला P1 V1 is equal to P2 V2 आपको पता चल गया होगा कि इसमें temperature एक ही दे रखा है 290-80 तो दोनों cases में 290-80 है तो जब temperature constant हो तभी आपको ये formula जो है वो implement करना है तो यहां से देखिए आप P1 कितना है 180 और volume जो है वो कितना है 500 और आपको find out क्या करना है ये V2 find out करना है P2 तो आपको दे रखा है तो यहां से आप बढ़ा easily जो है वो V2 find out कर पाएंगे तो ये आप यहां से इसको divide करतेंगे 750 से तो ये 120 जो आ जाएगा आप calculate करके चेक कर लेना एक बार तो unit जो है आपको ध्यान रखना है कि ये volume जो है exceeds .2 bar अगर इतना pressure लगा दिया जाए तो ये जो है brust हो जाएगा means की वो balloon फट जाएगा आगे है if at one bar pressure the gas occupy 2.27 liter volume up to what volume can the balloon be expanded किस हद तक आप balloon को expand कर सकते हैं ताकि वो brust ना हो फटे ना तो अग्वो प्रेशर जो है जो last में आप maximum कर सकते हैं उस balloon के हिसाब से वो .2 bar है तो यहां पर जैसे हम लिखते थे पहले P1 V1 इस ताइप से और इधर लिखते थे P2 V2 तो यहां पर आपको notice करना है कि pressure जो बादवला है वो इसमें पहले दे रखा है कि यहां तक आप जो है प्रेशर को expand कर सकते हैं तो वो .2 है और प्रेशर के unit जो है आपकी बार बार में दे रखे हैं तो यह आपको ध्यान रखना है और what volume can the balloon be expanded का मतल़ है कि आपको volume जो बादवला है वो calculate करना है और यह जो दिया है normally condition में कि वन भार प्रेशर है तो प्रेशर जो है अभी कितना है वन बार और इस प्रेशर पर गैस जो की पाई करती है volume जो है वो 2.27 लीटर करती है तो अगर volume यहां लीटर में है तो निचुली यहां भी लीटर में ही अंसर आपका आएगा तो यह statement थोड़ा सा टिपिकल है यह NCRT question है NCRT book में sword है आपको इसको देख सकते हैं और यहां पर जो है इसकी language थोड़ा सा टिपिकल आपको लग रही होगी कि जो बाद में जो condition है यह आपको पहले दे दी है और पहले वाली condition आपको बाद में दी है तो आपको language को बहुत जहांत से इसकी समझना है तो वो एक limit दे रखी है कि इतना आप pressure कर सकते हैं तो उस पर बताइए कि volume कितना होगा इसका मतलब वो P2 और V2 के बारे में बात हो रही है तो यहां आप formula लगा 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 P1 V1 is equal to क्या होगा P2 V2 तो आपको लिखना भी है according to by Zla तो यहां पर आप क्या लिखेंगे pressure तो है 1 और volume जो है 2.27 है लीटर में और is equal to P2 P2 कितना है 0.2 और volume जो है आपको find out करना है तो बस यहां से आप volume निकाल लेना 1 into 2.27 divided by 0.2 तो आप इसको solve कर लेना तो यह approximately 11.35 आ रहेगा और volume का जो unit रहेगा वो क्या रहेगा लीटर तो इस तरह से इस question को आपको बड़े ध्यान से करना है next question दिखते हैं यह है a simple of gas has volume 100 decimeter cube तो यहां पर volume जो है decimeter cube में दिया है और यह मैंने आपको पहले भी बता रखा है कि decimeter cube और liter जो है वो एक ही बात होती है लेकिन आपको यहां पर यह decimeter cube लिखा ही रहने देना है at one bar pressure तो pressure जो है यहां पर बार में दे रखा है at 25 degree Celsius आगे है how much additional pressure तो यह additional word यूज किया हुआ यहां पर इसका भी मतलब आपको समयना है how much additional pressure must be applied in it to reduce reduce means कम करना reduce its volume to 10 decimeter cube volume को घटा के यहां से लेकर 10 decimeter cube तक लेके आना है इसका मतलब यह पहला वाल्लम है और यह बाद वाल्लम है और यह बाद वाल्लम है वो initial और यह final ऐसे इसको बोलते हैं at the same temperature same temperature का मतलब है कि temperature constant है तो naturally यह बाइस ला का ही numerical है क्योंकि बाद में आप दूसरे लाउस भी पढ़ लोगे तो फिर उनके भी numerical होंगे तो आपको confusion हो सबता है कि कौन सा formula इसमें लगाना है तो वो बड़े ध्यान से आपको समझना है तो यहां पर जो है हम पहले की तरह यह P1 B1 ऐसे लिख देते हैं और final condition जो है वो P2 B2 ऐसे लिखेंगे तो volume जो है starting में कितना है 100 decimeter cube तो यहां पर 100 decimeter cube लिख देता हूं और यहां पर क्या दे रखा है बार जो ह वो pressure ही होगा तो यह तो है starting condition और आपको लिखा आगे additional pressure means की निकालना तो pressure ही है और volume जो है आपकी बार दे रखा है कितना 10 decimeter cube तो formula पही लगा दीजिए P1 V1 is equal to क्या होगा P2 V2 तो P1 कितना है 1 और volume जो है वो कितना है 100 तो यहां से P2 जो है आपको निकालना है और volume जो है व तो यहां से जब P2 आप इसको solve करेंगे यह 10 इसर divide हो जाएगा तो P2 जो है वो 10 आजाएगा pressure जो यहां पर आना चाहिए और उसके unit क्या होंगे बार तो 10 बार जो है pressure आपको apply करना है लेकिन इसमें लिखा है additional pressure तो इसका क्या मतलब है कि pressure 1 बार तो आपने extra कितना लगा तो आपने total 10 कर दिया तो additional pressure जो है वो कितना लगाया है इट मीज कि आपने 10-1 करके कर देते हैं तो नाइन बार जो है pressure वो लगाया वन में तभी वो कितना हुआ 10 तो इस तरह जो कभी टिपिकल वर्ड कहीं बार यूज होते हैं तो वो आपको बड़े ध्यान से समयने हैं तो इ झाल